नमस्कार, काव्यांग क्लासेज के मंच पर आपका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। और बहुत दिनों में जो है आपके बीच ये जो विचारधारा पनप रही थी कि वर्ण क्या होते हैं, वर्णों के बारे में कैसे सीखा जाए, आखिर वर्ण अक्षर ध्वनि के बीच में अंतर क्या है, पिछले कुछ वीडियोज़ में मैंने क्लियर किया। नए वीडियो के साथ अब मैं आपको बताता हूँ कि वर्णों की बेसिक थ्योरी क्या है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है, जिस टॉपिक पर हम ढंग से आज बात करने जा रहे हैं, उस टॉपिक का नाम है मित्रों Varn-Vichar. हेडिंग डालिएगा आप सभी लोग, Varn-Vichar. क्या है वर्ण? मैंने पिछले वीडियो में परिभाषा के बतौर आपको बताया था कि भाषा की, मैंने आपको बताया था कि भाषा की जो सबसे छोटी लिखित इकाई है, भाषा की सबसे छोटी लिखित इकाई वर्ण कहलाती है, इसकी परिभाषा है, वर्ण कहलाती है। बतौर परिभाषा हम ये कह सकते हैं कि भाषा में वर्ण वो है जिसका लिखित रूप से विभाजन करना संभव नहीं है। ये बात भी हमने पिछले वीडियो में कर ली है। हम कह सकते हैं अर्थात वर्ण वह है जिसका लिखित रूप में, वर्ण वह है जिसका लिखित रूप में विभाजन करना संभव नहीं है, विभाजन करना संभव नहीं है। तो दो परिभाषाएँ कि भाषा की सबसे छोटी लिखित इकाई कहलाती है वर्ण, और वर्ण वो है जिसका लिखित रूप में विभाजन करना संभव नहीं है। ओके, अब इन दोनों परिभाषाओं के बाद हम बात करते हैं कि आखिर ये किस तरह से होता है। देखिएगा, जैसे कि मैंने आपको समझा था कि ये क है और इस क के दो भाग करते हैं तो क और ए हो जाता है। इसका सीधा सीधा मतलब ये हुआ कि ये क भी वर्ण है और ये ए भी वर्ण है। ये वर्ण क्यों है? क्योंकि इनका दोनों का लिखित विभाजन नहीं हो सकता, लिखित विभाजन संभव ही नहीं है। इनको आगे आप टुकड़ों में तोड़ नहीं सकते, इनका लिखित विभाजन संभव नहीं है, इसलिए ये वर्ण थे। ओके, और दूसरी बात कर रहे थे हम अक्षर की। अक्षर क्या है? अक्षर वो है जो श्वास के आधार पर नहीं टूट रहा था, तो इसका लिखित विभाजन संभव हो रहा था, तो ये अक्षर है। लेकिन हमें तो वर्तमान में ये पढ़ना है कि आखिर वर्ण कौन से हैं, तो वर्ण वो होते हैं जिसका लिखित रूप में विभाजन करना संभव नहीं हो पाता है। अब यहाँ पे जैसे ए लिखा हुआ है, तो आप जानते हैं हिंदी वर्णमाला कहाँ से शुरू होती है? यहीं से। हिंदी वर्णमाला का प्रथम वर्ण कौन है? हिंदी वर्णमाला का जो प्रथम वर्ण है वो कौन है? ए है। और हिंदी वर्णमाला का प्रथम व्यंजन अगर देखें, अगर हम ये देखें कि हिंदी वर्णमाला का प्रथम व्यंजन तो वो क है। अच्छा, व्यंजन है तो है तो वर्ण ही ना, क्योंकि वर्णों में स्वर भी आता है, व्यंजन भी आता है, विसर्ग भी आता है। तो व्यंजन है, चाहे स्वर है, चाहे विसर्ग है, फाइनली है तो वर्ण ही, यानी कि उसका लिखित रूप में विभाजन करना संभव नहीं हो सकता है। ओके, चलिए अब आगे की बात कर लेते हैं। वर्णों की कुल संख्या कितनी है? अगर इस पॉइंट पे हम बात करें तो हिंदी वर्णमाला में जो हिंदी वर्णमाला है, उस हिंदी वर्णमाला में वर्णों की कुल संख्या यानी कि कुल वर्ण बावन है। और अगर आपसे कोई पूछ ले कि मूल वर्ण कितने हैं, तो मूल वर्णों की जो संख्या है वो चौवालीस है, फोर्टी फोर। मूल वर्ण कितने हैं? चौवालीस है। और कुल वर्ण कितने हैं? बावन है। और यहाँ पे एक बात सुनिएगा, इसमें भी ग्यारह स्वर हैं और तैंतीस व्यंजन हैं। क्या समझे आप? यहाँ पर भी ग्यारह स्वर हैं और तैंतीस व्यंजन हैं, यानी कि स्वरों की संख्या ग्यारह है, व्यंजनों की संख्या तैंतीस है। तो मूल वर्ण तो चौवालीस ही हैं, कुछ जोड़ तोड़ करके और वर्ण बनाए गए हैं, तो कुल मिलाकर के उनकी संख्या फिर बावन हो जाएगी। तो दोनों बातें याद रखिए कि इंपॉर्टेंट प्रश्न है एग्जाम का। कुल वर्ण होते हैं बावन और मूल वर्णों की संख्या होती है फोर्टी फोर यानी कि चौवालीस, जिसमें जिसमें ग्यारह स्वर हैं और तैंतीस व्यंजन हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं अपन आगे की। हिंदी वर्णमाला पे आते हैं।
अगर हम हिंदी वर्णमाला को देखें, हेडिंग डाला है मैंने हिंदी वर्णमाला, और इस हिंदी वर्णमाला पर अगर हम आते हैं तो देखिए हिंदी वर्णमाला को टोटल पाँच वर्गों में बांटा गया है। क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग। चूंकि एक वर्ग में पाँच व्यंजन हैं तो कुल मिलाकर के पच्चीस तो वही हो जाएंगे। आप सोच रहे होंगे व्यंजन का मतलब क्या है? व्यंजन के साथ हलंत लगाया जाता है, तिरछी रेखा खींची जाती है जिसे बोलते हैं हलंत। और हलंत का काम क्या है? जब भी हलंत आता है वो वर्ण हमेशा आधा होता है। अगर हलंत के साथ स्वर मिल जाएगा, यानी व्यंजन के साथ स्वर मिल जाएगा, तो वो पूरा हो जाएगा और फिर वो बिना हलंत के लिखा जाएगा। जैसे मेरे पास क है तो ये आधा क है, और यदि इसके साथ मैं स्वर मिला दूं ए आ कुछ भी, तो फिर ये के का ऐसे पूरा हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि व्यंजन आधा होता है और उसके साथ स्वर मिलाया जाता है, यानी कि व्यंजन का उच्चारण बिना स्वर के होता ही नहीं है। आप जब भी कोई व्यंजन बोलेंगे जैसे के, तो उसके साथ ए अपना आप बोलेगा, तो बिना स्वर के व्यंजन बोलता ही नहीं है। अब स्वर को अलग करना है हमें, तो स्वर को अलग करने के लिए हम क्या करते हैं, व्यंजन के साथ लगा देते हैं हलंत, ताकि शुद्ध व्यंजन अलग हो जाए और स्वर जो है बिल्कुल अलग हो जाए। तो ये व्यंजन आपको अलग दिखने लग जाता है और ये स्वर आपको अलग दिखने लग जाता है। इस व्यंजन को आप शुद्ध व्यंजन कह सकते हैं, क्यों? क्योंकि इसके साथ हलंत लगा हुआ है। ओके, खैर ये एक अलग कहानी है। ये जो है अक्षर का निर्माण करता है, आपको मालूम है, ये अक्षर बना रहा है, ये स्वर और व्यंजन का अलग-अलग मैंने आपके सामने डिवीजन पेश किया। अपन बात आते हैं हिंदी वर्णमाला पर कि हिंदी वर्णमाला आखिर है क्या। तो जो मूल हेडिंग है हमारा हिंदी वर्णमाला, वो हम लिख लेते हैं। बेसिकली बात हिंदी वर्णमाला की है, तो देखिएगा हिंदी वर्णमाला क्या है, इस पर ऊपर बात करेंगे। तो मैं पहले आपके सामने हिंदी वर्णमाला पूरी लिख देता हूं, हिंदी वर्णमाला। और इस हिंदी वर्णमाला में सबसे पहले स्वर आते हैं, तो सारे स्वर अपन लिख देते हैं। ए, आ, ई, ई, उ, उ। अच्छा, इसके बाद याद रखना हमेशा री आता है, री, ऋषि वाला, ये री है, ये भी स्वर है। ए, आ, ई, ई, उ, उ, री। उसके बाद ए, आई, ओ और औ। तो जो स्वर हैं वो कितने हैं बताइएगा। स्वर यहां पर है ग्यारह, व्यंजन है तैतीस अन्य जो बच गए वो आठ हैं, ठीक है। अन्य कितने? आठ, कुल मिलाकर के बावन हो जाएंगे। तो हिंदी वर्णमाला बावन वर्णों की माला है। कुल संख्या कितनी है? बावन। अपन बात कर रहे हैं ए आई ई उ री ए आई ओ की, ये सारे के सारे स्वर हैं। ये सभी जो स्वर होते हैं इन स्वरों की मात्राएं लगती हैं। जैसे कि ए है तो ए के ए को छोड़ दीजिए, अब इन सभी स्वरों की मात्राएं होती हैं। एक तो ये याद रखिएगा कि ई की मात्रा लगती है हमेशा बाद में, लेकिन दिखाई पहले देती है। जैसे आपने लिखा की, तो की का मतलब, जैसे की, तो की का मतलब के और ई है, स्वर बाद में आता है, लेकिन यहाँ पे मात्रा लगती पहले है। तो ये याद रखिएगा कि लगती मात्रा पहले है, दिखी हम लिखने में बाद में लिखते हैं, लेकिन यहाँ दिखाई हमको पहले देती है। की की ये कहानी है कि ये योजक के रूप में आता है, अंग्रेजी में इसको दैट बोलते हैं। दैट दो वाक्यों को कनेक्ट करने का काम आता है। मिश्र वाक्य में मिश्र उसमें की का प्रयोग होता है। ए को छोड़ दीजिए और सबकी मात्रा लगेगी। आ ई ई उ उ री, ए आई ओ और औ। तो जो कुल कुल मात्राएं हैं, अगर आप मात्राओं की संख्या देखेंगे तो यहां पे महसूस करेंगे कि मात्राएं दस ही हैं, मात्राएं दस हैं, जबकि स्वरों की बात करें तो स्वर कुल ग्यारह हैं। तो स्वरों की संख्या ग्यारह और मात्राओं की संख्या दस। ये आपको क्लियर होना चाहिए। ए को छोड़कर सभी स्वरों की मात्राएं लगती है हिंदी भाषा में, या आप ये भी कह सकते हैं देवनागरी लिपि में, क्योंकि हिंदी भाषा की लिपि कौन सी है? देवनागरी। हिंदी भाषा में यानी देवनागरी लिपि में ए को छोड़कर सभी स्वरों की मात्राएं लगती है। तो यहां पर भी हम मात्राएं लगा सकते हैं और उस आधार पर हम कह सकते हैं कि स्वरों की संख्या टोटल ग्यारह होती है। ए को छोड़ दो तो शेष मात्राएं बच गई दस, तो मात्राओं की संख्या दस होती है। ओके, ये तो हमने स्वर लिखे। हिंदी वर्णमाला में व्यंजन भी और अन्य भी है, तो अन्य वर्णों पे आएंगे, पहले व्यंजनों पे पहुंचते हैं। देखिएगा, व्यंजनों के साथ आपको मालूम है हलंत लगना है। कितने व्यंजन हैं? तैतीस। तैतीस व्यंजन कैसे कैसे होंगे साहब? तो देखिए पांच तो वर्ग हैं, तो पांच वर्ग से पच्चीस हो जाएंगे। चार अंतस्थ हैं और चार शुष्क या ऊष्म हैं, चार। तो ऐसे करके ये टोटल पच्चीस और आठ मिलाकर के तैतीस हो जाते हैं। मैं आपको दिखा देता हूं कैसे हो रहे हैं। कै वर्ग, तो क वर्ग का मतलब क, ख, ग, घ, ण। देखो ण नाक से बोलता है, ऊपर है इसके, ये जो बिंदी आपको दिख रही है ऊपर है। और याद रखिएगा ये हमेशा कंठ से बोलते हैं। क वर्ग होता है वो कंठ से बोलता है। अकु विसर्जनीय नाम कंठा, सारा सूत्र बताएंगे जब पढ़ाएंगे आगे। कुल मिला के कंठ से बोलते हैं। क वर्ग आ गया। दूसरा जो वर्ग है वो है च वर्ग। च वर्ग की बात करें तो यहाँ पे च, छ, ज, झ और ञ, ये पांच हैं। एक बात यहाँ थोड़ा सा सुन लीजिएगा गौर से, थोड़ा सा गौर से इसको सुन लीजिएगा, क्योंकि ये तो पंचम वर्ण आता है वो हमेशा नाक से बोलता है, इसलिए अनुस्वार कहलाता है। यहाँ पे ये जो झ है ना, ये ऐसे भी लिखा जाता है, ऐसे, एक ही बात है। ये भी झ है, ये एक ही बात है। आप इसको झंडा लिखते हैं तो झ ये भी होता है। ये पेन चेंज हो रहा है यहाँ पे, ये ऐसे मान लीजिएगा, ये ऐसे भी लिखा जाता है, लेकिन मानक रूप में ऐसा लिखा जाता है, बेसिकली हम ऐसे लिख देते हैं, ठीक है, ये भी प्रचलित है। च वर्ग, ये जो है इचु येशानाम तालु, तालु से बोलता है, च छ ज झ ये बोलेंगे तालु का प्रयोग होता है। क्या ख ग घ ने बोलेंगे तो कंठ का प्रयोग होगा। ओके, चलिए आगे सुनिएगा। अगला होता है ट वर्ग। ट वर्ग में ट ठ ड ढ और ण आएगा। एक बात सुन लीजिए, यहां पे बिंदी नहीं लगाई है क्योंकि नीचे बिंदी लगेगी नहीं। जब हलंत नीचे आ जाता है तो कुछ और नहीं आता। हलंत अगर नीचे लग जाए तो कोई मात्रा नहीं लगती, कोई बिंदी नहीं लगती, कुछ भी नहीं लगता, फिर केवल हलंत ही लगता है। तो आप यहाँ पे अगर बिंदी लगाने की कोशिश करेंगे तो गलत हो जाएगा, इसलिए आप बिंदी यहाँ पे लगा ही नहीं सकते। ओके, तो बिंदी तो हम लगाएंगे नहीं, ये बिना बिंदी के हलंत से चलता है। ओके, तो यहाँ पर ये आप ध्यान रखिएगा कि ये बिंदी नहीं है यहाँ पर। ओके, टैठ डेढ़ है, और बिंदी लगेगी नीचे तो हलंत हटेगा, वो उच्छिप्त कहलाएगा। ड़ और ढ, आगे अन्य वर्णों में बताएंगे आपको कि उच्छिप्त कहलाएगा ड़ और ढ, वो आगे की कहानी है। फिर एक होता है तय वर्ग। तय वर्ग में तय थ द ध न आता है। जब भी किसी अक्षर को या किसी स्वर को या किसी व्यंजन को अकेला लिखो तो उसके साथ इस तरह जो है सिंगल इन्वर्टेड कॉमा लगाते हैं, क्योंकि ये स्वतंत्र रूप में नहीं लिखे जाते। स्वतंत्र रूप में भाषा की सबसे छोटी इकाई जो लिखी जाती है वो है कौन? शब्द। तो इस तरह ये लिखे नहीं जाते, तो ऐसी स्थिति में ऐसा नहीं लिखे जाने के कारण हम यहाँ पे इनको इन्वर्टेड कॉमा में बंद करते हैं। ओके, अगला देखिएगा, लास्ट है प वर्ग, और प वर्ग में कौन आएगा? प, फ, ब, भ और मैं। हिंदी में क्या है कि भ और मैं दूर से देखने पे एक जैसे लगते हैं, तो कुछ लोग क्या करते हैं, इसके घुंडी बना देते हैं, बोले ये लो ये भय घुंडी हो गई। या जैसे ध और घ एक जैसे लगता है तो ध के घुंडी लगाते हैं। घुंडी लगाना गलत प्रक्रिया है। मानक रूप से आप ऐसा घुंडी लगा दें ध या, या जैसे लगा दें भय, तो ये गलत है, ऐसे नहीं लिखने चाहिए, अशुद्ध हैं ये, ग्रामेटिकल दृष्टि से अशुद्ध हैं। तो ये पांच वर्गों के कितने हो गए? पच्चीस। ये पांच वर्गों के पच्चीस व्यंजन हो गए हैं, ये पच्चीस व्यंजन रहे। इसके अलावा चार होते हैं कौन? अंतस्थ। ये चार अंतस्थ, य, र, इसको मैं ऐसा करता हूं, यहां जगह कम है, यहां थोड़ी जगह कम है, मैं इसको यहां से आगे ले जाता हूं। अंतस्थ होते हैं चार, कौन कौन से? य, र, ल और व। अब यहां पे एक बात तो ये याद रखिए कि ये कंठ से बोलता है, तालु से बोलता है, ये मूर्धा, मुख का जो ऊपर का स्थान होता है ना, मुख की छत, उसको मूर्धा बोलते हैं। ये मूर्धा से बोलता है, ये तैवर्ग दांतों से बोलता है। ऋत उषानाम दंता, ऋत उषानाम मूर्धा, इचुएशानाम तालु, अकु विसर्जनाम कंठा, उपउपदिमानियानाम ओष्ठा, प फ ब भ में होठों से बोलते हैं, ओष्ठ कहलाते हैं। तो ये कंठ है, ये तालव्य है, ये मूर्धन्य है, ये दंत है और ये ओष्ठ है। इनके बारे में आगे बात करेंगे, आपको बताएंगे कहानी क्या है। अभी तो आप इतना याद रखिएगा कि ये वर्ण इस प्रकार से प फ ब भ में ऐसे होते हैं और इनके अलावा चार अंतस्थ है। अंतस्थ के अंत में स्थित है य, र, ल, व, अंत में स्थित रहते हैं, इसलिए इनको कहते हैं अंतस्थ। एक बात यहां पे याद रखिएगा कि संस्कृत में, संस्कृत में अंतस्थ व्यंजन य, र, ल, व के बजाय य, व, र, ल लिखे जाते हैं, यानी संस्कृत में व पहले आता है, य के बाद व आता है। जो आपको दिख रहा है ना ल और रे, इससे पहले ब आता है, किसमें? संस्कृत में। और चार जो होते हैं शुष्क या ऊष्म, चूंकि बोलने में सूखे होते हैं इसलिए शुष्क कहलाते हैं, और इनको बोलते समय नाक से गर्म हवा निकलती है इसलिए कहलाते हैं ऊष्म। स, स, स और है, ये चार शुष्क या ऊष्म कहलाते हैं। तो कुल मिलाकर के आठ व्यंजन ये हो गए।
तो आठ व्यंजन तो ये हो गए साथियों, और 25 व्यंजन ये हो गए, मिलाकर के ये 33 व्यंजनों की कहानी हो गई। चूंकि व्यंजनों के साथ हलंत का प्रयोग किया जाता है, इसलिए व्यंजन को संस्कृत में हल कहा जाता है। व्यंजन जो है ना, इसका संस्कृत में, इसका संस्कृत नाम क्या है? हल। हल हल क्यों है? क्योंकि इनके साथ, सबके साथ हलंत लगता है, इसलिए व्यंजन को संस्कृत में हल कहा जाता है। ओके, ये पूरी की पूरी हिंदी वर्णमाला की बात चल रही है। यहाँ पे मैं देख रहा था कि ये हिंदी वर्णमाला 11 स्वर 33 व्यंजन के आधार पर 11 स्वर हमने पढ़ लिए, 33 व्यंजन हमने पढ़ लिए। अभी भी आठ वर्ण बच गए हैं, अभी भी आठ वर्ण बच गए हैं। वो आठ कौन से हैं सुनिएगा। चार होते हैं संयुक्त अक्षर। जी, संयुक्त अक्षरों की संख्या होती है चार। संयुक्त अक्षर होते हैं कितने? चार। अच्छा एक बात सुनिए, ये मैंने लिखा ना संयुक्त अक्षर, यहां देखिए ये ऐसे भी लिखा जा सकता था संयुक्त अक्षर, एक ही बात है। ओके, लेकिन क्या है, आपके पास ये के आधा था और तय पूरा था, तो आपने क्या किया, इस आधे के को बनाने के लिए हलंत लगा दिया। चूंकि ये के मेरे पास भी था, ये के मेरे पास भी था और तय मेरे पास भी था, ठीक है। अब जैसे आपने लिखा है ऐसे ये क्या मेरे पास भी है, पर मैंने क्या किया, आपने इसको, आपने क्या किया आगे चल करके इसको यहां से हटा दिया। ये वाला जो पार्ट है ना, ये वाला, ये आपने हटा दिया, तो आप इसको आधा के और तय यूं लिख दिया, तो आपने ये बना दिया। मैंने सोचा मैं इधर से नहीं हटाऊं, उधर से हटाऊं, तो मैंने क्या किया, इसको इधर से हटाने के बजाय उधर से हटा दिया। अब देखिए मेरे पास ये तो दोनों में सेम है ही, ये देखो सिरोरेखा खड़ी पाई, ये तो दोनों में सेम है ही। अब यहां पे ये तय पूरा है, तो ये तय पूरा ये रहा, और चूंकि के आधा है, आधा होता है वो हमेशा ऊपर आता है, तो ये तय पूरा है तो इसके थोड़ा सा ऊपर ये के आधा हो जाएगा, यानी कि ये आधा के और ये पूरा तय, पूरा है वो नीचे, आधा है वो ऊपर, ऐसे मिलकर बन गया क त। तो ये और ये एक ही बात है, इसलिए आप चाहे ये लिखो चाहे ये लिखो, एक ही बात है, क्योंकि यहां पे के आधा ऊपर है, तय पूरा नीचे है। अगर आपने गलती से यूं लिख दिया तो गलत है, क्योंकि यहाँ पे पता नहीं चल रहा कि कौन सा आधा है कौन सा पूरा है, ना कोई ऊपर है ना कोई नीचे, बराबर में है, तो गलत हो जाएगा। और अगर आपने यूं लिख दिया, अगर आपने यूं लिख दिया तो भी गलत है, क्योंकि यहाँ पे आपने तय को ऊपर कर दिया है तो तय आधा हो गया है, कै को नीचे कर दिया तो कै पूरा हो गया, तो ये भी गलत है, क्योंकि आपको तो आधा के और तय लिखना था, आधा तय और कै नहीं लिखना था। ये एक सामान्य जानकारी है, डेप्थ ग्रामर है, लेकिन अब क्या करें कि बहुत कुछ बच्चों को पढ़ाना चाहिए, लेकिन आजकल के बच्चे पढ़ना नहीं चाहते, बहुत गहन जानकारियाँ सीखना नहीं चाहते, इसलिए नॉर्मल वे में लोग ऐसे लिख देते हैं। चलिए, संयुक्त अक्षर क्ष, त्र, ज्ञ और स्र, चार है। ये संयुक्त अक्षर आधा के और स से बना है। ये जो संयुक्त अक्षर है ना, ये आधा के और तय से बना है, ये आधा तय और र से बना है, ये आधा तय और र से बना है, ये आधा श सॉरी ज्ञ है, ये ज्ञ क्षय, आधा के और श, सॉरी यहाँ पे क्षय लिखिएगा, क्ष त्र और आधा ज और य, जय बन गया, इसको संस्कृत वाले ये बोलते हैं, और आधा श और र, इससे मिलकर श्रय बना है। तो क्ष त्र ज्ञ श्रय, आधा के श, आधा तय रे, आधा ज ये, आधा श र, इससे मिलकर बनता है। याद रखिएगा, पहला हमेशा आधा है, पहला वर्ण आधा है यानी वर्ण है, दूसरा पूरा है, दूसरा पूरा है। अब एक बात सुनिए आप, एक बात सुनिए आप, जो आधा होता है ना, जो आधा होता है वो ये है, जो पूरा है वो ये है। तो ये कहलाएगा क्या? अक्षर, जिसके साथ स्वर मिला होता है। यहाँ पे स्वर मिला हुआ है श के साथ ए, तो ये तो कहलाएगा अक्षर, ठीक है, और ये कहलाएगा वर्ण। अब वर्ण और अक्षरों में अगर हम देखें तो अक्षर बड़ा होता है, तो कुल मिला के बड़े पे आके छोटा मिला है, यानी वर्ण जो है वो अक्षर पे आके मिला है, इसलिए अक्षर पे आके मिला है, इसलिए कहलाएगा संयुक्त अक्षर। अगर यहाँ पे भी ये वर्ण नहीं होता तो संयुक्त वर्ण कहलाता, लेकिन यहाँ पे वर्ण है नहीं, यहाँ पे क्या है? अक्षर है, तो संयुक्त अक्षर कहलाएगा। ओके, संयुक्त अक्षरों में सब में यही कहानी है। ये देखिएगा, ये वर्ण है, ये अक्षर है, आपको कंटिन्यू दिख रहा है। एक बात यहां पे याद रखिए, दो मिलके तीसरा बनाते हैं, यानी दो मिलके तीसरा बनाना जरूरी है। अगर सेम सेम बना दे, मतलब जैसा इधर हो वैसे ही उधर लिख दें तो गलत हो जाएगा। जैसे दो हैं मिलके तीसरा बना रहा है, तीसरा अलग शक्ल है, दो की अलग शक्ल है, तो दो की अलग शक्ल मिलके तीसरे का अलग शक्ल बनाए, संकर उत्पादन किया जाता है तो वो संयुक्त अक्षर के रूप में जाता है। ओके, अब आप में से कुछ लोग सोच रहे होंगे कि गुरुजी ये द्य है, ये भी तो ऐसे मिलके बनता है, फिर इसको संयुक्त अक्षर में क्यों रखते, ये पांचवा संयुक्त अक्षर क्यों नहीं है? तो उसका कारण सुनिए, ये कारण क्यों क्यों नहीं है बताओ? क्योंकि यहां पे दो ने मिलकर तीसरा अलग नहीं बनाया, जो ये है ना वो ये है, सेम शक्ल है इनकी, सेम शक्ल है। आप कहेंगे शक्ल सेम कहाँ है सर, क्यों झूठ बोल रहे हो, यहां तो अलग दिख रहा है, अलग दिख रहा है। अरे नहीं है, देखो ये द था आधा और ये ये था पूरा। आपने दे को आधा करना था, कर दिया आपने, हलंत लगा दिया। ये दे मेरे पास भी था, मैंने सोचा दे को आधा यहां से कर दूं, इतना ही कर दूं बस। मतलब मैंने इस दे को जो मेरे को शेष लिखना था ना, ये ये मैं लिखा ही नहीं, हटा दिया, तो मेरा ये आधा दे हो गया और ये ये हो गया। अब क्या करूंगा, जो आधा है वो नीचे आएगा हमेशा, पता है आपको। तो जो ये दे है ना, ये तो ज्यों की त्यों रहेगा यहां तक, और ये हमेशा आधा है ऊपर जाए नीचे जाएगा क्योंकि पूरा है, तो ये पूरा व्यंजन नीचे चला गया, तो ये मिलके क्या बन गया, द्य। तो वही तो शक्ल है, सेम ही तो है, कोई चेंज नहीं है। जो ये था वही यही था, बस आपको दिख नहीं रहा, ढंग से देखोगे तो पता चलेगा कि ये रहा आधा द्य और यहां से इसी में जुड़ गया ये, ऐसे पता चल जाएगा आपको। तो यहां पे ये पंचम वर्ण के रूप में शामिल नहीं होता, संयुक्त अक्षर चार ही होते हैं। कुछ साथियों के मन में भ्रांति रहती है कि द्य को क्यों नहीं मानते, तो द्य संयुक्त अक्षर नहीं है, वो तो दो मिला के तीसरी अलग शक्ल बना दे, जैसे दो मिलके तीसरी अलग शक्ल बना दी, दो मिलके तीसरी अलग शक्ल बना दी, शक्ल अलग बना दे, वर्ण चेंज कर दे पूरा, तब जाके वो संयुक्त अक्षर होता है। यहां तो वही है जो पहले था, इसलिए नहीं होगा। ओके, चलिए इस जानकारी को मैं अभी फिलहाल यहां से हटाता हूं। और संयुक्त अक्षर मैंने देखा चार हैं, उसके अलावा उसके अलावा और क्या क्या हैं, दो जो है अयोगवाह वर्ण है। दो कौन है, अयोगवाह, अयोगवाह वर्ण है दो। कौन कौन है, अनुस्वार और विसर्ग, यानी कि अंग और ए। ये अनुस्वार है, ऐसे लगाया जाता है, अनुस्वार है।
और ये विसर्ग है। ओके, ये ऐसे लगाया जाता है, ये विसर्ग ऐसे लगाया जाता है, ठीक है, बात खत्म। दो अयोगवाह हो गए, चार संयुक्त अक्षर हो गए। अब क्या बच गया जी बताइएगा? अभी बचा हुआ है दो और, क्योंकि टोटल वर्ण आठ है ना अदर, अदर वर्ण, तो जो दो शेष बच गए वो हैं उत्क्षिप्त वर्ण। उत्क्षिप्त, इनको तड़ित, तालनजात सब बोलते हैं, अभी लिखाएंगे। इनकी संख्या दो है, एक तो होता है ड और एक होता है ढ। यहाँ नीचे बिंदी लगी हुई है, इसलिए यहाँ पे कुछ भी हलंत वगैरह का प्रयोग नहीं होगा। उत्क्षिप्त ड और ढ, अयोगवा, अनुस्वार और विसर्ग, ओके, संयुक्त अक्षर क्ष त्र ज्ञ स्र। कहानी क्लियर? तो आठ वर्ण ये हो गए, ठीक है, अदर थे, और 25 और 8 33 मिला के ये हो गए। तो कुल मिलाकर के हमने जो वर्णमाला के बारे में पढ़ा, 11 स्वर हमने पढ़ लिए, ये रहे 11 स्वर, 33 व्यंजन हमने पढ़ लिए, 33 जो व्यंजन थे वो हमने पढ़ लिए। देखिए ये रहे 25 और ये रहे 8, 33 व्यंजन हमने पढ़ लिए। और जो शेष बच गए थे, जो शेष बच गए थे क्या, हिंदी वर्णमाला में जो शेष बचा 8 अन्य वर्ण, ओके, वो 8 अन्य जो है वो भी हमने पढ़ लिए हैं। वो कौन से हैं? वो साहब ये रहे। तो कुल मिलाकर के बावन वर्णों की वर्णमाला होती है। देवनागरी लिपि में यानी हिंदी भाषा में कुल बावन वर्ण हैं। ये बावन वर्ण हमारे खुद के वर्ण हैं, देवनागरी लिपि के वर्ण हैं, दूसरों से उधार नहीं लिया है। जो उधार लिए ना हमने के खे के जे फे वे और अ नुक्ता वाले और अंग्रेजी वाला, वो तो विदेशी भाषाओं से आए, उनको आगत वर्ण, गृहीत वर्ण, दत्तक वर्ण कहेंगे। उनके बारे में अभी बाद में हम पढ़ेंगे। ओके, तो चलिए अभी कुछ बातें आपके समझ में आई कि वर्ण कुल जो है बावन है, मूल वर्णों की संख्या चौवालीस है। अब हम थोड़ा आगे चलते हैं और एक एक वर्ण के बारे में, एक एक चीज़ के बारे में थोड़ा सा हम जान लेते हैं। क्या होता है स्वर, क्या होता है व्यंजन, क्या होता है विसर्ग। बस इतना जरूर याद रखना कि यहाँ पे आपसे पूछा है हिंदी वर्णमाला, तो हिंदी वर्णमाला कि में कुल जो है बावन वर्ण होते हैं। अच्छा, आपसे कोई पूछ ले कि वर्णमाला किसे कहते हैं भाई साहब, परिभाषा क्या होगी वर्णमाला की, तो मैं बतौर परिभाषा यहां पे कह सकता हूं, परिभाषा अगर पूछ ले तो मैं कह सकता हूं कि वर्णों के क्रमिक सीरियल व्यवस्थित वेल मैनेज्ड समूह को वर्णमाला कहते हैं। किसे कहते हैं जी वर्णमाला? वर्णों के क्रमिक और व्यवस्थित जो समूह है वर्णों का, क्रम से हो और व्यवस्थित हो, मैनेज्ड हो, सीरियल्ड हो, मैनेज्ड हो, अगर वर्ण ऐसा होते हैं तो उसको वर्णमाला कहा जाता है। हमने यहाँ पे क्या देखा, वेल मैनेज्ड है, एक एक अपनी अपनी जगह पे सेट है और उसके साथ में वो जो है क्रम से लिखे गए हैं। ओके, तो ये सारी बात हिंदी वर्णमाला के आपसे हुई। अब यहाँ पर हम एक एक पर आएंगे कि हिंदी वर्णमाला में जो स्वर हैं, जो व्यंजन है, विसर्ग है, उन पर हम आएंगे। सबसे पहले हम स्वरों पे आते हैं। तो हिंदी वर्णमाला में अब जो सबसे पहला हेडिंग है वो आप हेडिंग डालिएगा। क्या है हेडिंग का नाम, क्या है? जी हाँ, हेडिंग है स्वर। जी स्वर, ये हेडिंग डाल लीजिए आप, स्वर। ओके, वोवेल्स अंग्रेजी में कहा जाता है। क्या होता है स्वर, कितने प्रकार के होते हैं स्वर और स्वर किसे कहा जाता है, ये सब जानकारी अब मैं आपको दे देता हूं। स्वरों के बारे में एक बात मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताई थी और वो ये थी कि जो स्वर होते हैं ना, वो व्यंजनों को बोलने में मदद करते हैं, उच्चारण में मदद करते हैं। तो जो पहला पॉइंट है वो तो यही होगा, लेकिन थोड़ा सा इसको थ्योरिकल रूप से देखते हैं। स्वर संस्कृत में इसको कहा जाता है अच। संस्कृत में स्वरों को क्या कहा जाता है? अच। ओके, तो स्वर की अगर परिभाषा लिखें तो परिभाषा यह होगी कि वे ध्वनियां जो स्वतः उच्चारित होती हैं, वे ध्वनियां जो स्वतः उच्चारित होती हैं उन्हें स्वर कहा जाता है, उन्हें स्वर कहा जाता है। स्वतः उच्चारित होती है, यानी कि जब आप इनको बोलेंगे तो किसी प्रकार का कोई जो है अवरोध यहां पर महसूस नहीं होगा। आप ये भी कह सकते हैं कि इनका उच्चारण स्वतंत्रता पूर्वक किया जाता है। इनका जो उच्चारण है वो स्वतंत्रता पूर्वक किया जाता है। यानी कि जब भी आप इनका उच्चारण करेंगे स्वतंत्र रूप से उच्चारित होते हैं, ये हमेशा इंडिपेंडेंट है, किसी पर आश्रित नहीं है। अच्छा, व्यंजन होता है ना, वो आश्रित है। व्यंजन का उच्चारण बिना स्वरों की मदद के हो ही नहीं सकता, तो व्यंजनों को आप बिना स्वर के नहीं बोल सकते। लेकिन स्वर के साथ ये कंडीशन नहीं है। स्वर की जो परंपरा है वो यही है कि स्वर का उच्चारण बिना किसी अवरोध, बिना किसी परेशानी, बिना किसी रुकावट, बिना किसी समस्या के किया जा सकता है। तो चलिए, एक परिभाषा तो आपके सामने ये हुई, ओके। तो यहाँ पर इंडिपेंडेंट जो है इनका उच्चारण है, प्रोनाउंसिएशन है, इसके आधार पर इनको क्या कहा जाता है, देखिएगा, इनको कहा जाता है स्वर कहा जाता है जी। तो एक बात तो ये हो गई कि ये स्वर हैं, और, और दूसरी बात, दूसरी बात, दूसरी बात ये है कि इनके बारे में हम कुछ और भी लिख लेते हैं। जब स्वतंत्र पूर्वक उच्चारण होता है तो एक परिभाषा निकल के आती है। क्या आती है सुनिएगा। चूंकि स्वरों का उच्चारण, चूंकि स्वरों का उच्चारण बिना किसी रुकावट, बिना किसी रुकावट या अवरोध के किया होता है, अतः इन्हें अनवरोधी भी कहा जाता है। अनवरोधी, और अनवरोधी कह दो या, या आराम से प्रवाहित होते हैं तो प्रवाही भी कह दो। अतः इन्हें अनवरोधी या प्रवाही भी कहा जाता है। इसका सीधा सीधा मतलब यह है कि व्यंजनों का उच्चारण अवरोध के साथ होता है। तो व्यंजनों का उच्चारण अवरोध के साथ होता है तो व्यंजनों को क्या कहेंगे? अवरोधी। और जो अवरोधी है वो अप्रवाही होगा, क्योंकि उसका प्रवाह आसानी से नहीं हो रहा है। तो बात एक ही है कि इसको आप अनवरोधी कह सकते हैं, इसको आप प्रवाही कह सकते हैं, ठीक है। जब भी प्राणवायु निकलेगी फेफड़ों से तो बिना किसी रुकावट के मुख विवर से बाहर प्राणवायु निकलती है। ओके, हम ये बात लिख सकते हैं, स्वरों के उच्चारण में, स्वरों के उच्चारण में प्राणवायु फेफड़ों से बाहर निकलती है, फेफड़ों से बाहर निकलती है तो तो उसे मुख विवर में, मुख विवर मतलब मुख का जो कोष्ठ है, मुख का जो अंदर का कोष्ठ है, इस मुख विवर में कोई कठिनाई महसूस नहीं होती है, कोई कठिनाई महसूस नहीं होती है। तो जब भी मुख विवर से प्राणवायु निकलेगी तो बिना किसी कठिनाई के, बिना किसी रुकावट के वो सीधी निकल जाएगी। इसलिए इनको अनवरोधी या प्रवाही कहा जाता है। एक परिभाषा हम ये भी कह सकते हैं कि स्वर वे होते हैं जो व्यंजनों के उच्चारण में सहायक होते हैं। परिभाषाएं बहुत है यार, इतनी रंग बिरंगी दुनिया दो आंखों में कैसे आए, हमसे पूछो इतने अनुभव एक कंठ से कैसे गए। तो बातें बहुत है, परिभाषाएं बहुत है बताने की, पर फिर भी मैं आपको ये कह सकता हूं कि एक परिभाषा और मैं अगर लिखना चाहूं तो वो यही होगी। सुनिएगा, परिभाषा क्या है? परिभाषा क्या है? स्वर वे हैं जिनका जो व्यंजनों के उच्चारण में सहायक होते हैं, क्योंकि बिना स्वर के व्यंजन बोलेगा ही नहीं। स्वर वे हैं जो व्यंजनों के उच्चारण में सहायक होते हैं। ये सारी परिभाषाएं मैंने आपको स्वरों की बता दी है। ओके, अब बात करें कि आखिर कौन-कौन से स्वर हैं, तो आप देख जानते हैं, अभी लिखा भी था। स्वर कुल कितने हैं? ग्यारह हैं। कौन-कौन से हैं साहब? अभी बताया था। ए, आ, ई, ई, उ, उ, री, ए, ऐ, ओ, औ। ए, आ, ई, ई, उ, उ, री, ए, ऐ, ओ, ओ, ये सारे के सारे क्या हैं बताइएगा? ये सारे के सारे स्वर हैं। ओके, अब यहाँ पे आपको ये भी मालूम है कि ए की तो मात्रा लगती नहीं है, लेकिन आ, ई, ई, उ, उ, री, ये देखिए री की मात्रा ऐसे लगती है, कृपा, वृथा, दृष्टि, वृष्टि, सृष्टि, ऐसे। ए, अब यहां पे देखो आपको दिख नहीं रही ऊपर एक मात्रा, लेकिन होती है, और यहां पे आपको दिख रही है एक, लेकिन होती है दो। ये ध्यान रखिएगा, आई में दो मात्रा होती है, एक नहीं होती, और ए में एक मात्रा होती है, दिखती नहीं है लेकिन। तो यहां पे थोड़ा डिस्टर्ब नहीं हुआ आप। ओ और औ, ये आपकी दस मात्राएं हो गई।
अब मुझे कोई ये बता दे कि क्या, क्या स्वरों के अलावा व्यंजनों की मात्रा लगती है? अगर हम ये प्रश्न सोचें कि क्या स्वरों के अलावा व्यंजनों की मात्रा लगती है, तो हम पाएंगे कि जी नहीं, व्यंजनों की मात्रा नहीं लगती, मात्रा केवल और केवल स्वरों की लगती है। इस आधार पर एक विवाद पैदा हुआ, एक समस्या पैदा हुई। समस्या क्या पैदा हुई कि जो री है, ये री दरअसल बोलते समय इसमें रुकावट आती है, उच्चारण करते समय थोड़ा अवरोध पैदा होता है। तो अवरोध के आधार पर ऐसा लगता है जैसे व्यंजन हो, लेकिन, लेकिन चूंकि इसकी मात्रा लगती है तो मात्रा के आधार पर यह क्या पता चलता है कि स्वर है, और फाइनली इसको स्वर ही माना गया, क्योंकि मात्रा केवल स्वरों की लगती है। अगर इस री को व्यंजन मान लें, री बोलते समय जीभ थोड़ी अटकती है, री अवरोध पैदा होता है मुख विवर में, तो इसके आधार पर अगर ये मान लें कि री जो है वो क्या है, स्वर नहीं है, व्यंजन है, अवरोधी है, मान लें, तो वो गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि व्यंजनों की मात्रा, व्यंजनों की मात्रा नहीं लगती, मात्रा हमेशा केवल और केवल किसकी लगती है, स्वरों की लगती है। तो ये कॉन्सेप्ट आपके बिल्कुल क्लियर समझ में आ गया होगा। अब आगे चलते हैं। अब जो अगली बात है वो है, एक लाइन में यहां पे लिख देता हूं, री पर विवाद। री पर विवाद। क्या विवाद है री पर? चूंकि री के उच्चारण में, री के उच्चारण में, अच्छा संस्कृत में तो एक बड़ा री और होता है, ऐसे एक री और होता है बड़ा संस्कृत में, हिंदी में नहीं होता। चूंकि री के उच्चारण में अवरोध महसूस होता है, अतः विद्वानों ने इसे व्यंजन मानने की सिफारिश की थी। विद्वानों ने इसे व्यंजन मानने की सिफारिश की थी, लेकिन चूंकि री की मात्रा लगती है मात्रा लगाई जाती है और मात्रा केवल स्वरों का गुण है, मात्रा केवल स्वरों का गुण है, अतः अंततः री को स्वर माना गया कि भैया मात्रा लगती है इसकी, और अगर व्यंजन मान लेंगे तो व्यंजनों की मात्रा लगती है क्या? मात्रा तो स्वर की लगती है। इस आधार पर री को फाइनली क्या माना गया? री को फिर जो है स्वर ही माना गया और ग्यारह स्वर रहे। अगर री को हटा देते तो दस ही रह जाते, लेकिन दस नहीं, स्वरों की संख्या ग्यारह ही रही। तो ये तो मुख्य बात थी, एक बेसिक आधार स्वरों के बारे में। अब अपन बात कर लेते हैं स्वरों के प्रकार, आखिर स्वर होते कितने प्रकार के हैं। ओके, तो देखिए अगली बात पे चलते हैं। अगला हेडिंग है स्वरों के भेद, यानी स्वरों का वर्गीकरण। स्वर कितने प्रकार के होते हैं और उनके क्या-क्या विभाजन हैं, यानी स्वरों को हम किस-किस प्रकार से देख सकते हैं, समझ सकते हैं और किस-किस प्रकार के स्वरों के वर्गीकरण किए गए हैं। और अब बात कर लेते हैं स्वरों के वर्गीकरण की, यानी स्वरों के भेद कौन-कौन से हैं, स्वर किस आधार पर कितने प्रकारों में बांटे जाते हैं। अब मुख्य रूप से ये बात हमें करनी है। तो अगला जो हेडिंग है जिसे हमें याद रखना है, वो हेडिंग डाल लीजिए, वो हेडिंग है स्वर के भेद। जी, तो ये रहा आपका अगला हेडिंग, स्वर के भेद, यानी आप स्वरों का वर्गीकरण भी इसे कह सकते हैं। अब स्वरों को कैसे कैसे बांटा जाता है, बात यह है। तो देखिए, स्वरों के वर्गीकरण के स्वरों के वर्गीकरण के निम्न आधार हैं। किस किस आधार पर स्वर बांटे जाते हैं, हम उन सभी आधारों की बात अब आपसे यहाँ पर कर लेते हैं कि आखिर स्वरों को कितने आधारों पर बांटा जाता है, कितने रूपों में बांटा जाता है। और इसमें जो पहला पहला प्रकार है वो है प्राण तत्व। प्राण तत्व, प्राण तत्व का मतलब होता है उसको बोलने में आप प्राणवायु जो ले रहे हैं, इस प्राण तत्व को आप उच्चारण काल भी बोल सकते हैं। उच्चारण काल कह देता हूं मैं, या उच्चारण मात्रा, उच्चारण काल या उच्चारण मात्रा के आधार पर स्वर। दूसरा तरीका है वो है व्युत्पत्ति, बनावट, रचना या निर्माण के आधार पर। दो तरीके देखे आपने, पहला कि उच्चारण के आधार पर क्या है, दूसरा व्युत्पत्ति, बनावट, रचना, निर्माण के आधार पर क्या है। तीसरा तरीका नंबर तीन, जीवा स्थान के आधार पर स्वर, यानी जीव के कौन से भाग से बोल रहा है, जीवा स्थान के आधार पर स्वर। तीन पॉइंट। चौथा सुनिएगा, नंबर चार है मुखाकृति के आधार पर स्वर, मुखाकृति के आधार पर स्वर। पांचवा जो विभाजन है वो है ओष्ठाकृति के आधार पर स्वर, ओष्ठाकृति के आधार पर स्वर। और जो छठवां है जिसे लास्ट कहा जाएगा वो है उच्चारण स्थान। पहला बारा उच्चारण काल था, ठीक है, यह है उच्चारण स्थान के आधार पर स्वर। इसके अलावा कुछ विद्वान अन्य प्रकार भी बताते हैं, लास्ट में हम एक्स्ट्रा रूप से उनकी बात कर लेंगे, ठीक है। तो बेसिकली स्वरों का उच्चारण किया जाता है, उच्चारण काल, उच्चारण मात्रा एक ही बात है के आधार पर कि कितनी प्राणवायु ली है। दूसरी उनकी बनावट कैसी है, निर्माण कैसा, रचना कैसी है, उसके आधार पर। ओके, ये भी मैं लिख देता हूं। ये मैंने चारों आपके सामने लिख दिया। आप व्युत्पत्ति कहें, बनावट कहें, रचना कहें, निर्माण कहें, एक ही बात है। तीसरा जीवा स्थान के आधार पर स्वर, चौथा मुखाकृति के आधार पर स्वर, पांचवा ओष्ठाकृति के आधार पर स्वर, नंबर छह उच्चारण स्थान के आधार पर स्वर, और नंबर सात है अन्य प्रकार यानी अन्य आधारों पर स्वर। एक एक की बात कर लेते हैं। सबसे पहले यहां से शुरुआत करते हैं, उच्चारण काल या उच्चारण मात्रा के आधार पर स्वर। नंबर पहला हेडिंग, स्वरों का वर्गीकरण। और सबसे पहले जो विभाजन करेंगे वो किस आधार पर? वो विभाजन का आधार है उच्चारण काल या उच्चारण मात्रा के आधार पर स्वर। उच्चारण काल या उच्चारण मात्रा के आधार पर स्वर। और मित्रों, यहाँ पर मैं कहना चाहता हूँ कि इस आधार पर अगर हम स्वरों को बांटेंगे, इस तरह से हम स्वरों का अगर विभाजन करेंगे, उनका वर्गीकरण करेंगे, तो इस आधार पर जो स्वर हैं वो तीन प्रकार के हैं। कितने प्रकार के? तीन प्रकार के। इस आधार पर स्वर तीन प्रकार के होते हैं। सुनिएगा कौन कौन से होते हैं। ए ह्रस्व स्वर, इसको बोलते हैं ह्रस्व स्वर। नंबर होता है दीर्घ स्वर और तीसरा होता है प्लुत स्वर। बेसिकली जो ह्रस्व स्वर आपने लिखा है इसको लघु स्वर भी कहते हैं कि लघु स्वर है। दूसरा जो दीर्घ स्वर है इसको गुरु स्वर कहते हैं। रू की मात्रा ऊ की बड़ी आएगी, छोटा ऊ मत लगाना, ये वाला रू नहीं है, ये दूसरा रू है। ओके, तो दूसरा है गुरु स्वर और तीसरा प्लुत, उसको बोलते हैं लुप्त स्वर, लुप्त स्वर या प्लुत स्वर। तो देखा आपने उच्चारण काल या उच्चारण मात्रा के आधार पर जो स्वर हैं वो टोटल तीन प्रकार के होते हैं, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और प्लुत स्वर। ओके, अब अपन एक एक की बात कर लेते हैं कि कौन सा ह्रस्व है, कौन सा दीर्घ है और कौन सा प्लुत है। चलिए देखिएगा, सबसे पहले विभाजन करते हैं ह्रस्व स्वर, इसकी बात कर लेते हैं। नंबर ए ह्रस्व स्वर या लघु स्वर कौन होंगे, क्या परिभाषा होगी? बेस्वर, बेस्वर जिनके उच्चारण में, बेस्वर जिनके उच्चारण में अपेक्षाकृत कम प्राणवायु का प्रयोग किया जाता है। नाम से पता चल रहा है ह्रस्व, छोटा, लघु, अपेक्षाकृत कम प्राणवायु का प्रयोग किया जाता है, कम प्राणवायु का प्रयोग किया जाता है।
उन्हें ह्रस्व स्वर कहते हैं। ओके, तो ह्रस्व स्वर कौन से हैं? जिनको बोलते समय कम प्राणवायु काम में लेनी है, बहुत कम प्राणवायु काम में आती है। और ये ह्रस्व जो स्वर हैं, इनकी संख्या की बात करें तो ये कुल चार होते हैं। ये कुल चार हैं। कौन कौन से? आप जो लिखते हैं ना स्वर, एक छोड़ के एक पे आ जाओ, ए आ छोड़ दीजिए, ई उ छोड़ दीजिए, ई के बाद बड़ी छोड़ दीजिए, फिर उ और उसके बाद री। अगर हम लगातार स्वरों को लिखें तो ए ई उ री, एक छोड़ के एक जो आते हैं वो ह्रस्व स्वर कहलाते हैं, लघु स्वर कहलाते हैं। ये लघु स्वर ह्रस्व स्वर इसलिए हैं कि इनके उच्चारण में कम प्राणवायु का प्रयोग करना पड़ता है, बहुत आराम से जल्दी से भूल जाते हैं। ए ई उ री, कम प्राणवायु यहाँ पर काम में ली जाती है, इसलिए इन्हें बोलते हैं ह्रस्व स्वर। ओके, दूसरे जो स्वर हैं जिनके हम बात करेंगे, दूसरे प्रकार के जो स्वर हैं वो होते हैं दीर्घ स्वर। तो इनको जो छोड़ दें, एक छोड़ के एक हमारे आया है, चार यहाँ पे आ गए, अब बच के कितने, ग्यारह में से सात। तो जो सात आएंगे वो दीर्घ स्वर कहलाएंगे। ये कम प्राणवायु वाले थे। अब सुनिएगा, बी है कौन सा? दीर्घ स्वर, और इसी का नाम है गुरु स्वर। दीर्घ स्वर बोल दीजिए या गुरु स्वर बोल दीजिए। कौन से होते हैं? बे स्वर जिनके उच्चारण में अपेक्षाकृत अधिक प्राणवायु का प्रयोग होता है, अधिक प्राणवायु, ज्यादा प्राणवायु लगती है। ठीक है। और अधिक प्राणवायु की बात करें तो यहां पर भी वही एक छोड़ के एक वाले जो है ना, शुरुआत के चार तो आ जाएंगे। ये निम्न, अब बताइए कितने होंगे जब टोटल ग्यारह हैं, चार वहां आ गए तो ये सात हैं, ये निम्न सात हैं। कौन कौन से? देखिए, आ, ई, उ, वहां पे ए था, आ इधर, वहां छोटा ही था, बड़ा ही इधर, वहां छोटा ऊ था और बड़ा ऊ इधर आ गया है। उसके अलावा ए, ऐ, ओ और औ। तो कुल मिलाकर के सात स्वर यहाँ आ जाएँगे। तो जो ये स्वर थे ए, ई, उ, रे, उनके बोलने समय कम प्राणवायु लेनी पड़ी। कौन कौन में? ए, ई, उ और री में। और अधिक प्राणवायु की बात करें तो यहाँ लेनी पड़ी आ, ई, उ, ए, ऐ और ओ, औ में। बात क्लियर हुई? अब सुनिए, तीसरा प्रकार का स्वर और बच रहा है अभी भी, जिसको बोलते हैं प्लुत या लुप्त स्वर। सी, प्लुत स्वर, इसी का दूसरा नाम है लुप्त स्वर। कौन होते हैं प्लुत स्वर या लुप्त स्वर? कौन होते हैं? सुनिएगा, बे स्वर जिनके उच्चारण में सर्वाधिक प्राणवायु का प्रयोग किया जाता है, सर्वाधिक प्राणवायु का प्रयोग किया जाता है, यानी दीर्घ स्वरों से भी ज़्यादा प्राणवायु यहाँ पर ली जाएगी, ज़्यादा श्वास खींची जाएगी, उन्हें प्लुत स्वर कहते हैं, उन्हें प्लुत स्वर कहते हैं, उन्हें प्लुत स्वर कहते हैं। अब एक बात सुनिएगा, ये बात हमने सीख ली कि उन्हें प्लुत स्वर कहा जाता है, लेकिन प्लुत का मतलब क्या है? प्लुत का शाब्दिक अर्थ है, प्लुत का शाब्दिक अर्थ है उछलता हुआ। प्लुत का मतलब क्या होता है? उछलता हुआ। तो जहाँ कहीं भी <clears throat> अर्थात रोने, पुकारने, चिल्लाने, बुलाने, यानी आ, किसी को आवाज देने, पुकारने लिख दिया है, में प्लुत स्वर का प्रयोग होता है, प्रयोग होता है। ओके, अब आप सोच रहे होंगे प्लुत स्वर का प्रयोग होता है तो प्लुत स्वर होते कौन कौन से हैं? तो मुख्य बात यह है कि रोने, पुकारने, चिल्लाने में इसका प्रयोग होगा, उछलता हुआ इसका अर्थ है ज़्यादा प्राणवायु की आवश्यकता पड़ेगी। लेकिन ये आया कहाँ से है? तो बेसिकली प्लुत स्वर मुख्यतः संस्कृत का अवग्रह चिन्ह है, संस्कृत का अवग्रह चिन्ह है, पहली बात। और दूसरी बात, ये दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? एक होता है लघु अवग्रह चिन्ह और दूसरा होता है दीर्घ अवग्रह चिन्ह। जो लघु अवग्रह चिन्ह है वो इस तरह लिखा जाता है, दीर्घ अवग्रह चिन्ह इस तरह लिखा जाता है। और ये जो दोनों ही चिन्ह है ना, लघु और दीर्घ, ये जब भी आएंगे तो ये क्या थोड़ा खींचते हैं, इधर आगे की ओर खींचना इनका मुख्य काम है। जैसे जैसे आपने लिखा राम, तो ये क्या करेगा, जैसे आपने लिखा राम, ये देखो ये रा इसको खींचेगा, ये ये चिन्ह आ गया, ये इसको खींचेगा, ठीक है, और उसके बाद में ये मैं, तो ऐसे लिखा जाता है। ये जैसे आपने लिखा होगा ओम, तो ओ अब इसको खींचेगा कौन, ये। तो ये जो है संस्कृत के अवग्रह चिन्ह है, जिनको लघु अवग्रह चिन्ह और दीर्घ अवग्रह चिन्ह के रूप में नॉमिनेट किया जाता है, और ये प्लुत स्वर कहलाते हैं। तो याद रखिएगा, सबसे ज़्यादा देखिए हमने पढ़ा कि यहाँ पर जो स्वर हैं वो प्राण तत्व के आधार पर कितने प्रकार के होते हैं, यानी उच्चारण काल के आधार पर कितने प्रकार के होते हैं। तो क्लियर होता है कि तीन प्रकार के हैं, एक ह्रस्व होता है, एक दीर्घ होता है, एक प्लुत होता है। ह्रस्व का मतलब लघु, गुरु, दीर्घ को बोलते हैं, अप्लुत का मतलब लुप्त। अब जो ह्रस्व है, एक छोड़ के एक, ए ई उ री, शुरुआती चार ह्रस्व स्वर हैं, कम प्राणवायु लेंगे। उसके बाद जो दीर्घ स्वर है वो ज़्यादा प्राणवायु लेंगे, एक छोड़ के एक, शुरुआत के चार तो यही, और ये आगे तीन और बच गए, सात के सात जो पहले से बच गए थे वो यहाँ पे आ गए। और तीसरी कहानी प्लुत स्वरों की, जिनके उच्चारण में ज़्यादा समय लगता है, उछलता हुआ यानी रोने पुकारने चिल्लाने में जिसका प्रयोग होता है, संस्कृत के जो अवग्रह चिन्ह होते हैं उनको कहते हैं प्लुत स्वर। एक बात यहाँ पर और याद रखना, नोट लगा के लिख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट नोट है, और वो नोट लगा के बात लिख लीजिएगा, क्या कि छंद विधान के नियम के अनुसार, छंद विधान नियम के अनुसार, या छंद विधान ही लिख दीजिए, छंद का विधान है, छंद विधान के अनुसार लघु स्वरों में एक मात्रा, लघु स्वरों में एक मात्रा कॉमा, गुरु स्वरों में दो मात्रा, गुरु स्वरों में दो मात्रा व तीसरी बात क्या, प्लुत स्वरों में तीन मात्रा गिनी जाती है। यानी लघु स्वर है तो एक मात्रा गिनेंगे, अगर दीर्घ स्वर है तो दो मात्रा गिनेंगे, और यदि वो प्लुत वाला है, देखिए एक मात्रा अलग है, दो मात्रा अलग है, और अगर प्लुत वाला है तो वहां पे तीन मात्राएं गिनी जाएंगी। तो ये पहला पॉइंट था स्वरों के वर्गीकरण का कि उच्चारण काल या उच्चारण मात्रा के आधार पर स्वर तीन प्रकार के होते हैं, ह्रस्व या लघु, दीर्घ या गुरु और प्लुत। ह्रस्व में ए ई उ री आता है, चार आते हैं, ए ई उ री, छोटे छोटे हैं। आ ई उ ए आई ओ औ जो बड़े बड़े हैं वो सारे के सारे किस में आते हैं, वो दीर्घ में आते हैं, ठीक है। और जो अवग्रह चिन्ह संस्कृत का राम हरे उसमें काम आता है, आगे खींचने राम, आपको जितना खींचना है इतना चिन्ह लगाते जाओ राम ऐसे। तो ये संस्कृत का अवग्रह चिन्ह है जो कि बेसिकली प्लुत स्वर के रूप में हिंदी में पढ़ा जाता है। तो ये तीन बातें हुई किसके बारे में, उच्चारण काल या उच्चारण मात्रा के आधार पर स्वर में। अब इसके बाद बात कर लेते हैं स्वर के दूसरे विभाजन की, और वो प्रकार कौन सा है? वो प्रकार है कि आखिर व्युत्पत्ति, बनावट, रचना या निर्माण के आधार पर स्वर कितने प्रकार का है। तो दूसरे पॉइंट पे आते हैं, उच्चारण, व्युत्पत्ति, सॉरी व्युत्पत्ति, निर्माण, बनावट या रचना के आधार पर स्वर। जी।